ये हमारे पास एक शीट है जिसमें इनकम बता रखी है और कितनी हमने इन्वेस्टमेंट कर रखी है, उसके हिसाब से ओल्ड का टैक्स यहाँ पर बता रखा है और इस कॉलम में नए का टैक्स बना बता रखा है। तो ब्लू कलर में है अगर हम, तो हमें ओल्ड रिजाइम ऑप्ट करना है और रेड कलर में हम न्यू रिजाइम का ऑप्शन ले लेंगे और ग्रे कलर में दोनों में सेम टैक्स रहेगा। जैसे सात लाख मेरी इनकम है और मेरे पास चालीस हज़ार तक की डिडक्शन है तो मेरे को ओल्ड रिजाइम में टैक्स बनेगा पैंतीस हज़ार आठ सौ अस्सी और नए रिजाइम में तैंतीस आठ सौ, तो मेरे लिए फेवरेबल हो गया नए वाला। क्यों ऐसे ही मेरे पास अगर साठ हज़ार तक की डिडक्शन है और सात लाख ही मेरी इनकम है तो मेरे पास ओल्ड रिजाइम में इकतीस हज़ार सात सौ बीस रुपये टैक्स बनेगा और नए रिजाइम में तैंतीस आठ सौ, तो मेरा ब्लू कलर फेवरेबल होगा, यानी कि मेरे लिए ओल्ड रिजाइम होगा। ये सारा रेड और ब्लू में ओल्ड रिजाइम का टैक्स है, तो अगर रेड में फॉल कर रहा हूँ तो ओल्ड रिजाइम नहीं लेना है और अगर ब्लू में आ रहे हैं तो ओल्ड रिजाइम लेना है, ठीक है। और ये नए में कितना टैक्स बनेगा। तो दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। हमारे पास तीन कंसेप्ट हैं यहाँ पर। एक तो जो सर्कुलर आया था one one five B A C section को लेकर कि हमें टी डी एस के लिए कैसे क्या ऑप्शन ऑप्ट करना है, नया या पुराना। और इस स्लाइड में हम बात करेंगे कैसे क्या क्या हमारे पास नए Tax Regime में या Old Tax Regime में कौन कौन सी डिडक्शन अवेलेबल है और कौन सी नहीं है और हमें कौन सा ऑप्ट करना चाहिए, ठीक है। और ये हमारे पास एक्सेल की एक और शीट है जिसमें हम बताएंगे कि सैलरी पे हमें टैक्स का जो कंप्यूटेशन करनी होती है वो कैसे होती है। तो फटाफट से बात कर लेते पहले सर्कुलर में। तो सर्कुलर में बताया था जो सीबीडीटी की तरफ से आया था कि रिप्रेजेंटेशन आ रही है। एक तो सबसे पहले जो आपके पास नए और ओल्ड रिजाइम है, तो नया रिजाइम चूज़ करना है या ओल्ड रिजाइम, तो ये आप जब रिटर्न फाइल करेंगे ये आप बता सकते हैं। लेकिन अभी जैसे अप्रैल से फाइनेंशियल ईयर शुरू हो गया है तो आपकी सैलरी आनी शुरू हो जाएगी, तो आपका टीडीएस होगा। तो टीडीएस किस रेट से होगा ये दिक्कत आ रही थी, तो सीबीडीटी ने इसलिए सर्कुलर दिया कि भाई टीडीएस के लिए एसएससी बताएगा आपको कि वो नए रिजाइम से नए टैक्स रेट से अपना टीडीएस कराना चाहता है या पुराने टैक्स रेट से। तो इन केस अगर आपको नया टैक्स रेट ऑप्ट करना है तो आपको जो रिटर्न है ड्यू डेट से पहले यानी कि टाइमली फाइल करनी पड़ेगी इकतीस सात या तीस नौ तक। अब टीडीएस की बात कर लेते हैं। तो अगर आपने इंटीमेट कर दिया है डिपार्टमेंट को तो जिस हिसाब से आपने नया कहा या पुराना कहा उस हिसाब से आपका टीडीएस होगा। तो if such intimation is not made by the employee, अगर आपने इंटीमेट नहीं करा तो सेक्शन 115 BAC को इग्नोर कर देगा डिपार्टमेंट और अकॉर्डिंगली आपका टीडीएस करेगा। और यहाँ पर बता रखा है वन थर्टी नाइन वन, यानी कि आपको टाइमली ही अपनी रिटर्न फाइल करनी पड़ेगी। रिटर्न करते वक्त अगर आपको ये ऑप्शन एक्सरसाइज करना है तो यानी कि नए या पुरानी की चॉइस आपको तभी मिलेगी जब आप टाइमली रिटर्न फाइल करेंगे। अगर टाइमली रिटर्न फाइल नहीं करा है तो नया वाला ऑप्शन आपको नहीं मिलेगा।
आपको ओल्ड के हिसाब से ही फिर टैक्स भरना पड़ेगा। फर्दर इन केस आप person whose income under PGBP, अगर आपकी प्रॉफिट एंड बिजनेस की भी कोई इनकम है तो भी आपको टाइमली रिटर्न फाइल करना है। और बिजनेस की इनकम में अगर आपने मान लेते हैं टाइमली फाइल करी और इस साल आपने नया या पुराना कोई भी ऑप्शन सिलेक्ट कर लिया तो नेक्स्ट ईयर आपको वही ऑप्शन मिलेगा, आप ऑप्शन चेंज नहीं कर सकते। और अगर आपकी बिजनेस के अलावा कोई इनकम है तो आप रिटर्न फाइलिंग के टाइम पे हर साल चेंज कर पाएंगे अपना ऑप्शन। तो अब हम अपनी पीपीटी को देख लेते हैं। और तो ओल्ड वर्सेस न्यू का हमारे पास है, ये फाइनेंशियल ईयर बीस इक्कीस है, असेसमेंट ईयर इक्कीस बाईस बोलते हैं जिसको। एक अप्रैल दो हज़ार बीस से ही शुरू हुआ और इकतीस मार्च दो हज़ार इक्कीस तक ये ईयर जाएगा। तो ये हमारे पास स्लैब रेट है, दो लाख से पाँच लाख तक पुराने में हमारे पास पाँच परसेंट थे और पाँच लाख से लेकर दस लाख तक पुराने में हमारे पास बीस परसेंट का टैक्स रेट है और दस लाख से ज़्यादा पुराने में हमारे पास तीस परसेंट हमारा टैक्स रेट लगेगा। नई की बात कर लेते हैं, नए में ढाई लाख तक नील है, बेसिक एग्जम्पशन लिमिट जिसको बोलते हैं, ढाई लाख से पाँच लाख तक पाँच परसेंट है। उसके बाद ढाई ढाई लाख का आप जैसे आपकी ढाई ढाई लाख इनकम बढ़ेगी वैसे आपका पाँच पाँच परसेंट टैक्स भी बढ़ता जाएगा। जैसे यहाँ पर पाँच से साढ़े सात दस, फिर साढ़े सात से दस लाख तक पंद्रह परसेंट और दस से साढ़े बारह लाख तक बीस परसेंट, साढ़े बारह से पंद्रह लाख तक आपको पच्चीस परसेंट के हिसाब से टैक्स कैलकुलेट करना है और पंद्रह लाख के ऊपर आपको तीस परसेंट कैलकुलेट करना है। तो जो मेनली जो हमारा पुराना टैक्स स्ट्रक्चर था जिसमें हमारे पास ये रेट आ रहे थे पाँच, बीस और तीस का, इसमें हमारे पास बहुत सारी डिडक्शन थी, वो डिडक्शन ये वाली हैं। तो अगर हम पुराने वाले में रहते हैं तो ये डिडक्शन हमें मिलेंगी और नए वाले टैक्स रेट यानी कि जो ये नए वाले रेट आ रहे हैं पाँच, दस, पंद्रह, बीस, पच्चीस, तीस के, इन वाले से हिसाब से हम अपना टीडीएस या रिटर्न फाइल करेंगे तो हमको ये डिडक्शन नहीं मिलेंगी। ठीक है, तो डिडक्शन कौन कौन सी नहीं मिलेंगी अगर मैं नई की तरफ जाता हूँ और पुराने में जाता हूँ तो ये वाली हमें मिल जाएंगी। जैसे स्टैंडर्ड डिडक्शन थी सैलरीड लोगों के लिए, वो पुराने में मिलेगी, नया लेते हैं तो नहीं मिलेगी। हाउस रेंट अलाउंस हमें मिल जाएगा और eighty C, eighty triple C, eighty C C D, eighty C में हमारी सारी नॉर्मल सेविंग आती है, L I C insurance, provident fund, और एटी डी में मेरा मेडिकल इंश्योरेंस आता है, एटी ई में एजुकेशन लोन आता है, ठीक है, एटी जी में डोनेशन आता है। तो ये एटी चैप्टर सिक्स के सारे डिडक्शन ये हमें पुराने प्रोविज़न में मिल जाएंगे, पुराने स्लैब रेट में, नए में नहीं मिलेंगे। जो मेन और कहें एक बड़ा डिडक्शन हमें नहीं मिलेगा नए वाले में वो है ट्वेंटी फोर बी। अगर मेरे पास सेल्फ ऑक्यूपाइड प्रॉपर्टी यानी कि मैं खुद रह रहा हूँ उस प्रॉपर्टी में, तो प्रॉपर्टी का जो लोन होता था उस लोन के इंटरेस्ट की दो लाख तक डिडक्शन हमें मिलती थी पुराने वाले में, ये नए वाले में नहीं मिलेगी। लेकिन अगर प्रॉपर्टी let out है यानी कि रेंट पे दे रखी है तो मेरे को मिल जाएगी नए वाले में भी, क्योंकि नए वाले में फिर रेंट एक इनकम प्लस कर रहा होगा और भाई लोन का इंटरेस्ट माइनस कर रहा होगा, तो प्लस माइनस दोनों बराबर होंगे, इसलिए let out वाले केस में मिल जाएगा। एच आर ई का डिडक्शन आपको नहीं मिलेगा नए वाले में। और ये अलाउंस है टेन फोर्टीन में और टेन सेवनटीन में, जैसे आपका ट्रैवलिंग अलाउंस होता है, ट्रांसपोर्ट अलाउंस, चिल्ड्रन अलाउंस और क्लबिंग के प्रोविज़न होते हैं, तो बहुत सारे अलाउंस है, वो भी मैं अभी दिखाता हूँ। इन दस टेन फोर्टीन और टेन सेवनटीन में कौन से डिडक्शन, सोलह में कौन से होते हैं, स्टैंडर्ड डिडक्शन होगी, प्रोफेशनल टैक्स हो गए, ये सारे आपको पुराने स्लैब रेट अगर ऑप्ट करते हो तो मिलेंगे, नए वाले में नहीं मिलेंगे, ठीक है। और फैमिली जो पेंशन होती है वो वन थर्ड या कहें फिफ्टीन थाउजेंड जो भी लोअर होता है उसकी डिडक्शन हमें मिलती है, तो वो हमारे को नहीं मिलेगी नए वाले में अगर हम जाते हैं तो। पुराने वाले में तो क्योंकि है ही वो मिलेगी, पुराने प्रोविज़न पुराने वाले में मिल जाएंगे। Deduction on account of clubbing of minor, अगर माइनर की इनकम किसी भी पेरेंट्स जिसकी हायर होती है उसमें क्लब होती है तो उसमें कुछ डिडक्शन मिलती है पर मंथ की, आ, तो वो हमको नए वाले स्ट्रक्चर में नहीं मिलेगी, ठीक है। अब ये डिडक्शन भी एक बार मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ फटाफट से। डिडक्शन टेन फोर्टीन की क्या है, ये देखिए ऑफिशियल साइट है और असेसमेंट ईयर ट्वेंटी वन ट्वेंटी टू के लिए है ये बिल्कुल। तो टेन फोर्टीन में देखो ये, ये आपकी जो अलाउंसेज हैं ये आपको पुराने वाले में इनकी डिडक्शन मिलेगी और नए वाले में नहीं मिलेगी। जैसे children education, hostel, transportation allowance, conveyance allowance हो गए, डेली अलाउंस मिलते हैं, हेल्पर के अलाउंस मिलते हैं, ठीक है। ऐसे ही टेन फोर्टीन और टेन सेवनटीन, इसका पूरा मैं आपको जो फाइल है उसका लिंक दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में, आप आराम से पढ़ सकते हैं कि मेरे ये डिडक्शन है तो मेरे को मिल रहे हैं नहीं मिल रहे। अब सेक्शन सोलह की भी बात कर लेते हैं मेन। तो स्टैंडर्ड डिडक्शन पुराने वाले में मिलेगी और एंटरटेनमेंट अलाउंस होता है, प्रोफेशनल टैक्स है, तो ये सोलह में कवर है, तो ये पुराने वाले में आपको मिल जाएंगे और नए वाले में आपको नहीं मिलेंगे, ठीक है। तो ये हमारे पास आ गया बेसिक डिफरेंस कि भाई नए वाले में जो टैक्स का रेट है वो कम आ रहा है तो ये सारी डिडक्शन भी जा रही है। मेन हमारे पास एट्टी सी और ये होती है, ठीक है। अच्छा यहाँ पर एक बात बताते तो नए वाले में एक पेंशन स्कीम होती है एटी सी सी डी वन और टू। वन में एम्प्लॉई का पार्ट होता है और टू में जो एम्प्लॉयर हमारा देता है दस परसेंट ऑफ सैलरी का, तो वो हमको मिल जाएगा नए वाले में भी, ठीक है। ये आप लिखा भी हुआ जैसे चैप्टर सिक्स से में only contribution made by the employer to pension scheme है, आपकी पेंशन स्कीम में जो आपके एम्प्लॉयर ने कंट्रीब्यूशन कराया सी सी डी टू में जो मैक्सिमम दस परसेंट ऑफ सैलरी होता है वो आपको मिल जाएगा, ठीक है। और यहाँ पे वही बात लिखी हुई है जो मैंने बता दी कि भाई लेट आउट है अगर प्रॉपर्टी तो उसका जो इंटरेस्ट पेड करा है, उसके लोन का जो इंटरेस्ट है लेट आउट प्रॉपर्टी का, वो डिडक्शन उसको मिल जाएगा आपको नए में। The option is to exercise at the time of filing, तो रिटर्न आप जब फाइल करते हैं आपको तब बताना कि भाई मेरे को नए के हिसाब से अपना टैक्स भरना है या पुराने के हिसाब से। If you want to opt for new scheme file return before due date, यानी कि अगर आपको ये नया वाला स्ट्रक्चर चाहिए, न्यू टैक्स रेट चाहिए तो रिटर्न लेट फाइल नहीं करनी, इकतीस सात और तीस नौ से पहले ही फाइल कर देनी है। In case of return if filed after due date you can not opt for paying tax under new, तो अगर आपने लेट फाइल करी तो आपको न्यू टैक्स रिजाइम नहीं मिलेगा और आपके लिए मैंडेटरी हो जाएगा पुराने के हिसाब से टैक्स भरना, यानी कि पाँच, बीस और तीस परसेंट का स्लैब और डिडक्शन आपको मिल जाएंगे, ठीक है।
तो अब एक एनालिसिस मैंने किया है, तो अगर आपकी छः लाख तक की इनकम है और आपके पास कोई डिडक्शन नहीं है तो आप Old Regime में अपना टैक्स क्लेम कर सकते हैं। Old Regime में अपना टैक्स कैलकुलेट करिए और भरिए। और अगर आपकी इनकम पंद्रह लाख तक की है और if person has a deduction of दो लाख और आपकी जो सेविंग है दो लाख या उससे ज़्यादा की है, डिडक्शन या इन्वेस्टमेंट के लिए टी सी ये जितने भी डिडक्शन सारे मिला के, तो आपके लिए Old Regime ही Beneficial है, ठीक है। तो अब बात कर लेते हैं, यहाँ पर एक एच आर ए आ रहा था, तो एच आर ए की ना एक पर्टिकुलर कैलकुलेशन होती है, वो मैं आपको बता रहा हूँ क्योंकि इन द वीडियो के एंड में आपको बताऊंगा ना आपको टैक्स कैलकुलेट कैसे करना है, तो वहाँ पे हेल्प करेगी आपको ये। तो आपको ना इन तीनों पॉइंट में से ए बी सी में से तीन आपके पास अमाउंट आएंगे, तीनों में से जो भी अमाउंट आएंगे उसका लोअर आपके लिए डिडक्शन मिल जाएगी। एच आर ए की एक अलग से भी वीडियो मैं बना दूंगा आप लोगों के लिए। तो एक तो आप actual H R A received note कर लो, उसके बाद अगर आपके पास मुंबई, कोलकाता, दिल्ली और मद्रास में तो आपकी salary basic plus D A का आप 50% ले लो, अदर स्टेट में आप 40% ले सकते हो। दूसरा आपके पास अमाउंट आ गया। तीसरा अमाउंट आ गया आपका ना जितना रेंट पे करा है। फॉर एग्जांपल मैं कहता हूँ दस हज़ार रुपये महीना मैंने पे करा है, तो दस हज़ार minus ten percent of salary, जो सैलरी मेरी है उसका टेन परसेंट, तीन अमाउंट आ जाएंगे, तीनों में से जो लोअर होगा वो मेरे को डिडक्शन मिल जाएगी। अब यहाँ पे कह रहा है H R A fully taxable होगा अगर मेरे को डिपार्टमेंट से एच आर ए मिल रहा है और मैं रेंट पे नहीं रहता, तो रेंट पे रहना मैंडेटरी है। और it is mandatory for employee to report PAN number. और अगर आपका जो रेंट आप पे कर रहे हो एक लाख से ज़्यादा का है तो आपको अपने लैंडलॉर्ड का जिसके आप यहाँ रहे हैं उसका पैन नंबर आपको बताना पड़ेगा। एक्सेल ये हमारे पास हमारे एक शीट है और इस शीट में हम कैलकुलेशन बता रहे हैं। ये जो मेरे पास शीट है इसमें मैंने बताया कि भाई इतनी इतनी सैलरी है और इतना इतना डिडक्शन है, तो कौन से रिजाइम में जाना है। ये नए के हिसाब से टैक्स है और ये सारे कलर जो आ रहे हैं ये पुराने के हिसाब से टैक्स है। तो कलर में अगर ब्लू कलर है तो मेरे को पुराना वाला ऑप्ट करना है और रेड कलर है तो मेरे को नया ऑप्ट करना है, और अगर मेरा ग्रे कलर है तो मैं कोई सा भी ले लूँ, लगभग इक्वल ही टैक्स रहेगा मेरा। तो ये शीट आप लोग कमेंट कर सकते हैं नीचे, अपना मेल आईडी मैं आपको मेल कर दूंगा, और या फिर आप कमेंट में बता सकते हैं कि आपकी इनकम और डिडक्शन कितनी बन रही है, तो मैं आपको एडवाइस कर सकता हूँ कि आपका नया वाला ऑप्शन आपके लिए बेटर है या Old Tax rate आपके लिए बेटर है। तो बात कर लेते हैं, तो सैलरी इनकम है या जो भी आपकी इनकम है, अगर आपको टैक्स कैलकुलेट करना है कैसे करना है, अपनी salary D H R A bonus जोड़ लेंगे, उसमें से एक स्टैंडर्ड डिडक्शन अगर आप पुराने में हैं तो आपको मिल जाएगी, एच आर ए का मिल जाएगा, प्रोफेशनल टैक्स का मिल जाएगा, नए में है तो ये तीनों आपको नहीं मिलेंगी। यहाँ पर आपकी सैलरी आ जाएगी। अब ये आगे सेल्फ ऑक्यूपाइड प्रॉपर्टी है तो उसके जो लोन का इंटरेस्ट है वो आपको Old वाले में मिल जाएगा, नए वाले में नहीं मिलेगा। नए वाले में जो let out property है जिससे रेंटल इनकम हो रही है उसका मिल जाएगा।
इसको भी आप यहाँ पर माइनस कर लेंगे क्योंकि अगर सेल्फ ऑक्यूपाइड है तो माइनस में ही आएगा ये इंटरेस्ट, ठीक है। बिजनेस की इनकम है ऐड कर लेंगे, कैपिटल गेन है यानी प्रॉपर्टी कोई बेची है लॉन्ग टर्म शॉर्ट टर्म वो ऐड कर लेंगे, और सेविंग का इंटरेस्ट यहाँ पर फिक्स डिपॉजिट का इंटरेस्ट और डिविडेंड इनकम सारी ऐड कर लेंगे। डिविडेंड पे आपको टैक्स पे नहीं करना होता, दस लाख तक उसके ऊपर देना होता है आपको, ठीक है, दस परसेंट के हिसाब से। सेविंग का आपका एटी टी टी ए में अगर आप साठ से कम साल के चालीस हज़ार तक इंटरेस्ट एग्जाम्प्ट है, और एफ डी और सेविंग सारा मिला के अगर आप सीनियर सिटीजन है तो पचास हज़ार तक की एग्जाम्पशन है एट्टी टी टी बी बी में। सिक्स के डिडक्शन जैसे बता रहा था मैं एटी सी में लाइफ इंश्योरेंस जो नॉर्मली सबके लिए होते हैं, बच्चों की स्कूल फीस दो बच्चों तक की, पोस्ट ऑफिस की स्कीम है, एफडी है पाँच साल से ज़्यादा की, हाउस लोन का रिपेमेंट है, ट्यूशन फीस है स्कूल की, कॉलेज की, यूनिवर्सिटी की, ठीक है। एटी सी सी डी में ये आ गया आपका पेंशन का, और ये आ गया आपके एम्प्लॉयर का पेंशन का पार्ट आ गया। और एटी डी में आपका मेडिकल का आता है, और टी टी ए और टी टी बी भी मैंने आपको बता दिया। मेडिकल में पच्चीस हज़ार और ये कैश में नहीं, अदर देन कैश देना होगा। तो इस तरीके से आप रिबेट पाँच लाख तक की है तो आपको मिल जाएगी ओल्ड में और न्यू में दोनों में ही। और आप अपनी टैक्स लाइबिलिटी कैलकुलेट कर लेंगे, उसके लिए आपको चाहिए होगा स्लैब रेट जो ये आ रहा है आपकी स्क्रीन पर, तो इस हिसाब से आप देख सकते हैं। तो ये एक मेरा कोशिश थी आप लोगों को बताऊं कि आपको नया टैक्स रेट लेना चाहिए या ओल्ड टैक्स रेट लेना चाहिए, जिसके लिए मैंने कैलकुलेशन भी बनाई है। इस कैलकुलेशन की आप हेल्प ले सकते हैं, कमेंट करके बता सकते हैं कि भाई मेरी ये ये इनकम है या मुझे कौन सा ऑप्शन लेना चाहिए या ये शीट आपको चाहिए, तो आप अपने आप अपने हिसाब से देख सकते हैं कि आपकी इनकम कितनी है और आपकी सेविंग कितनी बनेगी, तो आपके लिए कौन सा Beneficial रहेगा। तो दोस्तों अगर आप लोगों को ये वीडियो अच्छा लगा तो इस वीडियो को लाइक करेंगे, अपने फैमिली फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए, और इस वीडियो में जितनी भी ये पीपीटी, ये सर्कुलर और ये शीट, इन सब का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। इस वाली शीट का लिंक नहीं दूंगा मैं आपको, ये मुझे पर्टिकुलरली कमेंट करनी पड़ेगी अपनी मेल आईडी में, आपको मेल कर दूंगा, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, bye bye. Subscribe कीजिए finance gyan चैनल को और बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।